नेक्स्ट क्वेश्चन है solve the equation by Ferrari's method. अब इस क्वेश्चन में और पहले वाले क्वेश्चन में क्या फ़र्क है? पहले वाले क्वेश्चन में x की फोर का कोफिशिएंट वन था, जबकि इस क्वेश्चन में x की फोर का कोफिशिएंट वन नहीं है। तो सबसे पहले हम इसको एक ऐसी इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे जिसमें हाईएस्ट डिग्री का कोफिशिएंट वन हो, ठीक है। उसके लिए हमने क्या किया, पहले तो इसमें से टू कॉमन निकाल के इसको हटा दिया, ठीक है। तो ये बनेगा x की four plus three x cube minus three by two x square plus one is equal to zero, ठीक है। पहले हमने इसमें से टू कॉमन निकाल के उसको राइट साइड पे शिफ्ट कर दिया, तो ये आ गया x four plus three x cube minus three by two x square plus one is equal to zero. अब हमें देख के ही पता लग रहा है कि हम इसकी कॉरस्पॉन्डिंग टर्म्स को किससे मल्टीप्लाई करेंगे। X की फोर को टू की पावर जीरो से, थ्री एक्स क्यूब को टू की पावर वन से, three by two x square को टू की पावर टू से, x वाली टर्म जो कि इसमें नहीं है उसको टू की पावर थ्री से और कांस्टेंट को टू की पावर फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। नई इक्वेशन को हम y में लिख देंगे। नई इक्वेशन को हमने y में लिख दिया, जिसमें कि y और x में क्या रिलेशन है, y is equal to two x, या ये कह दो x is equal to y by two, ठीक है। कॉरस्पॉन्डिंग टर्म्स को हमने टू की जीरो, टू की वन, टू की टू, y वाली होती तो उसको टू की थ्री से और कांस्टेंट को दो की पावर चार से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। उसके बाद ये हो जाएगी टू वाई की फोर, यहाँ हो जाएगा ट्वेल्व, यहाँ हो जाएगा ट्वेल्व और यहाँ पर आ जाएगा थर्टी टू, और फिर उसमें से दो कॉमन निकाल दिया तो ये बच गया, दो कॉमन निकाल के राइट साइड पे शिफ्ट कर दिया तो ये बच गया। तो हमने गिवन इक्वेशन को एक ऐसी इक्वेशन में कन्वर्ट कर दिया जिसमें हाईएस्ट डिग्री का कोफिशिएंट वन है और कोई भी टर्म फ्रैक्शन में नहीं है, ठीक है। और एक्स और वाई के बीच में हमने रिलेशन बता दिया, ठीक। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने का वही पुराना तरीका, y की फोर और y की क्यूब वाली टर्म को एक तरफ, बाकी सबको दूसरी तरफ। अब हमें लेफ्ट हैंड साइड को एक परफेक्ट स्क्वायर बनाना है, ठीक है। तो देखो y की फोर को हम लिखेंगे y square का स्क्वायर, छह y की क्यूब इसको हमें टू वाली फॉर्मेट में लिखना है, टू ए कितना हो गया y square, और छह वाई क्यूब के हिसाब से देख लो बच क्या गया, बच गया थ्री वाई। देखो y की फोर को लिखा, वाई स्क्वायर का स्क्वायर तो a हमारा हो गया वाई स्क्वायर, ये हो गया a square plus two a b बनाना है, टू लिख दिया, a लिख दिया, छह वाई क्यूब में से हमने दो लिख दिया बच गया तीन, और वाई क्यूब में से वाई स्क्वायर लिख दिया तो बच गया वाई। तो ये हो गया a square plus two a b, b कितना आ गया थ्री वाई, प्लस में हमने क्या करना होता है a square plus two a b plus b square, इसका मतलब थ्री वाई का स्क्वायर यहाँ पे भी ऐड करेंगे और थ्री वाई का स्क्वायर राइट साइड में भी ऐड करेंगे, तो इसलिए हमने नाइन वाई स्क्वायर लेफ्ट में भी ऐड कर दिया और नाइन वाई स्क्वायर हमने राइट में भी ऐड कर दिया, ताकि लेफ्ट हैंड साइड हमारी क्या बन जाए, एक परफेक्ट स्क्वायर, तो यहाँ से ये आ गई y square plus three y का होल स्क्वायर आ गई, ठीक है, a square plus b square plus two a b, और ये हमारी ऐड होके हो गई fifteen y square minus sixteen. उसके बाद अगला स्टेप क्या होता है हमारा, y square plus three y plus lambda का होल स्क्वायर खोलेंगे अब हम। इसमें ये हमारा ए हो गया, ये बी हो गया, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दिया, a square plus b square plus two a b, जिसमें हम इसकी वैल्यू पुट कर देते थे। इसकी वैल्यू कितनी है, fifteen y square minus sixteen, वो हमने यहाँ पुट कर दी। फिर हम वाई वाले इकट्ठे कर लेते हैं, वाई स्क्वायर वाले इकट्ठे कर लेते हैं, कांस्टेंट अलग से इकट्ठे कर दिए। फिर हम कहते हैं क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड एक परफेक्ट स्क्वायर है तो राइट हैंड साइड भी क्या होगी, परफेक्ट स्क्वायर। और दो डिग्री की इक्वेशन परफेक्ट स्क्वायर कब होती थी, when b square minus four a c is equal to zero, या ये कह दो discriminant is equal to zero. तो डिस्क्रिमिनेंट निकालना है, बी हो गया ये, ठीक है, तो ये हो गया बी का स्क्वायर माइनस फोर, ए होता है ये और सी होता है constant term, so b square minus four a c is equal to zero. अब इसमें से कुछ कॉमन तो निकल नहीं रहा था तो हमने जस्ट इसको खोल दिया, ठीक है, इसको सारे को खोल के सॉल्व करके यहाँ तक आ गए। अब ये तीन डिग्री की इक्वेशन है, इसको हमें ट्रायल मेथड से ट्राई करेंगे। पहले लैम्डा की वैल्यू वन पुट करके देखेंगे कि आंसर जीरो आता है या नहीं। अगर आंसर जीरो आ गया तो ठीक है, नहीं तो फिर दो पुट करके देख लेंगे। दो पे जीरो आंसर आ गया तो लैम्डा की वैल्यू दो है, अगर दो पे जीरो नहीं आता तो फिर तीन पुट करके देखेंगे। अगर lambda is equal to three put करने पर आंसर जीरो आ गया तो लैम्डा की वैल्यू थ्री है, नहीं तो हम चार पुट करके देखेंगे। चार पे आ गया तो ठीक है, नहीं तो हम पाँच पुट करके देखेंगे। ऐसे हम ट्रायल कर करके देखेंगे तो यहाँ पर आया कि जब हम लैम्डा की वैल्यू यहाँ पाँच पुट करेंगे तो आंसर जीरो आ जाएगा। सो लैम्डा कितना आ गया हमारा फाइव। बस लैम्डा की वैल्यू यहाँ इक्वेशन फोर में पुट कर दो, यहाँ पर भी पाँच और यहाँ पर भी सारे में लैम्डा की जगह पाँच, ठीक है, ये हमने पुट कर दिया। ये हमारा बन गया फाइव वाई प्लस थ्री का होल स्क्वायर। इसको हम लेफ्ट हैंड साइड पे ले आए, ये फिर बन गया a square minus b square, a minus b, a plus b. इसको सॉल्व किया इतना आया, इसको सॉल्व किया इतना आया। ये दो डिग्री की इक्वेशन है, दो रूट यहाँ से आ जाएंगे, दो रूट यहाँ से आ जाएंगे, लेकिन ये चार रूट जो आए वो वाई के आए, जबकि हमें किसके निकालने थे, एक्स के। और हमें पता है एक्स और वाई में क्या रिलेशन है, x is equal to y by two. इसका मतलब अगर वाई की चारों वैल्यूज पता है हमें तो उनको दो से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास एक्स की भी चारों वैल्यूज आ जाएंगी।